तो दोस्तों दो करोड़ का काला सच क्या है, dream 11 में फ़र्स्ट रैंक लाने का ज्योतिष ज्ञान क्या होगा, और दोस्तों आपको बता दें कि dream 11 में गरीब वर्सेस अमीर की लड़ाई चल रही है। और दोस्तों आपको बता दें कि बहुत ही बड़ी यहाँ पे जो हमारे बाबा जी हैं, बागेश्वर धाम वाले बाबा, उनका आशीर्वाद है आप सबके ऊपर, वो भी dream 11 की टीम की अर्जी लगा रहे हैं। तो दोस्तों क्या है इसके पीछे की सच्चाई, अब हम आपको ले चलते हैं अपने dream 11 के ऐप पर और पूरी कहानी आपको समझाते हैं कि आखिरकार फ़र्स्ट रैंक कैसे लेकर के आएंगे, किस प्रकार से यहाँ पे फ़र्स्ट रैंक लाया जाता है और यहाँ पे जो लोग लेके आते हैं वो लोग क्या करते हैं, आप लोग क्या गलती करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारे मैच आपको देखने को मिल रहे हैं। हमें मैच से कोई मतलब नहीं है, प्लेयर्स के स्टैटिक्स, उसका परफॉर्मेंस, ये सब गया तेल लेने, हमें कुछ मतलब नहीं है। हम सिर्फ आपको ये बताना चाहते हैं कि आखिरकार जो आईपीएल में एक करोड़, दो करोड़, एक लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, ये सब पैसे जीतते हैं, आखिरकार वो लोग क्या करते हैं, जो इनाम लेके आते हैं उनके बारे में हम आपको यहाँ पे रिसर्च करके बताएंगे और उनकी यहाँ पे जो, जो लोग किस प्रकार से टीम बनाते हैं उस टीम के बारे में बताएंगे कि आखिरकार वो लोग की टीम किस प्रकार बनाते हैं, वो लोग आप लोगों से कितना अलग करते हैं, कितना किस प्रकार से वो अपनी टीम बनाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे सभी फ़र्स्ट रैंक वाला दो करोड़, सेकंड रैंक वाला इकतालीस लाख और सेकंड रैंक वाला इकतालीस लाख। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जिस प्रकार से रैंक बनती है उसी प्रकार से देखिए यहाँ पे फ़र्स्ट रैंक वाले को एक करोड़ मिला हुआ है, सेकंड रैंक वाले को ये फ़र्स्ट रैंक वाले को दो करोड़, सेकंड रैंक वाले को एक करोड़ और थर्ड रैंक वाले को एक करोड़। तो इन लोगों की किस प्रकार की टीम बनती है, ये क्या कि कितने बार खेल चुके होते हैं, क्या ये बिल्कुल नए पहली बार आकर के ही जीत लेते हैं या ये काफ़ी समय से खेलते हैं। तो यहाँ पे जितने सारे आपको फ़र्स्ट रैंक वाले जितने भी आईपीएल के मैच हुए हैं सभी को फ़र्स्ट रैंक यहाँ पे मिलते हैं। तो हम आपको दो तीन फ़र्स्ट रैंक वालों की टीम दिखाएंगे, सेकेंड रैंक वालों की टीम दिखाएंगे और थर्ड रैंक वालों की भी टीम दिखाएंगे कि उनकी टीम किस प्रकार बनती है। तो चलिए ले चलते हैं फ़र्स्ट रैंक की टीम वाले के पास। आपको जो दो करोड़ जीता है आखिर वो उसने किस प्रकार से कितनी मेहनत की है और कितने मैच खेले हुए हैं, ये सभी चीज़ें आपको दिखाने वाले हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों पिछला जो मुकाबला था वो चेन्नई वर्सेस दिल्ली कैपिटल्स का था। तो आपको अब हम यहाँ पे बताने की कुछ कोशिश करेंगे कि किस प्रकार से प्लेयर्स यहाँ पे लिए जाते हैं और इन प्लेयरों का किस प्रकार से स्टेटस रहा है, कितने परसेंटेज वाले यहाँ पे आए हुए हैं। तो चलिए हम दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 833 पॉइंट्स आए हुए हैं और यहाँ पे देख सकते हैं जो विकेट कीपर हैं पी शार्ट, इसने कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया क्योंकि ये पिछले मुकाबले में बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस दिए थे। इसकी वजह से इस टीम में ड्रीम टीम में शामिल तो हो गए फ़र्स्ट रैंक वाली टीम में, मगर इनके तीस ही पॉइंट इसमें हैं। और उसके बाद यहाँ पे रहाणे देख सकते हैं, ये भी इनका पिछले कई मैचों से इनका मतलब यहाँ पे प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा, मगर इस पॉइंट में इस टीम में ये शामिल हैं क्योंकि ये पिछले मुकाबलों में अच्छा खासा ये प्रदर्शन नहीं कर पा रहे थे, जिनकी वजह से इनको लोग नहीं ले रहे थे, इनका सिलेक्शन परसेंटेज रेट कम था।
और बात करते हैं यहाँ पे आर रॉसो, यहाँ पे सैंतालीस पॉइंट देके गए। इनका भी कुछ प्रदर्शन खास नहीं था, लोग सभी की नजरें गड़ी थी। ऋतुराज गायकवाड़, कानवे के ऊपर, डी कानवे के ऊपर और भी बहुत सारे खिलाड़ी उनके ऊपर, सभी के ऊपर नजरें लगी थी, मगर इन खिलाड़ियों के ऊपर किसी की नजर नहीं थी। यही खिलाड़ी फ़र्स्ट रैंक लेकर आ चुके हैं। शिवम दुबे देखिए इकतालीस पॉइंट दिए हुए हैं। इन प्लेयरों ने तो कुछ खास प्रदर्शन नहीं किया जिनसे उम्मीद थी, मगर ये फिर भी Dream 11 की टीम में क्यों शामिल हो गए, ये बहुत ही बड़ा सवाल उठता है। उसके बाद रविंद्र जडेजा आपके देख सकते हैं ऑलराउंडर के तौर पर, क्योंकि ये जो कल वाली पिच थी ये बैटिंग पिच नहीं थी, बैलेंस पिच थी, इसमें बॉलरों का काफ़ी ज़्यादा फायदा मिला हुआ है। देख सकते हैं बैट्समैन जो है उनको कुछ ज़्यादा यहाँ पे पॉइंट्स नहीं मिले हुए हैं। और उसके बाद एस मार्स एम मार्स हैं निन्यानवे पॉइंट्स लेकर आए हैं। और अक्षर पटेल ये ऑलराउंडर हैं, रविंद्र जडेजा भी ऑलराउंडर थे और अक्षर पटेल भी, तो अक्षर पटेल का प्रदर्शन काफ़ी अच्छा रहा और इन्होंने एक सौ चौवन पॉइंट्स वाइस कप्तान बनकर के ले गए। इनको कोई कप्तान बनाना ही नहीं चाह रहा था। देखिए वाइस कप्तान बने। यही दोस्तों आप लोग गलती करते हैं कि आप लोग जो, जो लोग नब्बे परसेंट, अस्सी परसेंट, पंचानवे परसेंट वाले खिलाड़ियों को लेते हैं वो ड्रीम टीम में कभी शामिल ही नहीं हो पा रहे हैं। देखिए यहाँ पे कुलदीप यादव हैं उनतालीस पॉइंट देकर गए, दीपक चाहर हैं यहाँ पे पचपन, ये भी देख सकते हैं, इनको भी कोई नहीं लेना चाहता क्योंकि इनका प्रदर्शन खराब था, मगर ये ड्रीम टीम में शामिल हो गए हैं। और उसके बाद देख सकते हैं के अहमद उनतीस पॉइंट दे करके गए। एम पथिराना, ये देखिए दोस्तों बॉलिंग पिच होने की वजह से ही ये बैट्समैन इतने ज़्यादा अंक दे करके गए हैं। तो आपको हमने यहाँ पे दिखाया। अब इन प्लेयरों का स्टेट्स देख सकते हैं। इस, इस टीम के जो और खिलाड़ी थे, उनका जो बड़े खिलाड़ी थे जिनको सभी लोगों ने लिया, तो उनका स्टेट दिखाते हैं कि आखिरकार वहाँ पे जो देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे एम मार्स हैं, इनका देखना सिलेक्शन परसेंटेज कितना हाई होगा, क्योंकि ये पिछले बार उनका देखिए यहाँ पे नवासी परसेंटेज है, सिर्फ दो तीन ही खिलाड़ी हैं जिनका परसेंटेज काफ़ी अच्छा, क्रेडिट नौ है और सिलेक्शन परसेंटेज नवासी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों इन्होंने जिस प्रकार से और दिखाते हैं जो और भी प्लेयर उनका सिलेक्शन परसेंटेज कितना खराब है। सिलेक्शन परसेंटेज मतलब उनको कोई लेना, इनका देखिए बहत्तर परसेंट लोग नब्बे पंचानवे परसेंट में लेते हैं। फिलिप साल्ट का बहत्तर percent seven point five credit अंक हैं, तीस पॉइंट दिए इन्होंने, क्योंकि जिनका सिलेक्शन परसेंटेज कम रेट है उन्हीं का इसमें सिलेक्शन होता है ड्रीम टीम, मतलब फ़र्स्ट रैंक वही लोग लेके जाते हैं क्योंकि ये रिस्की टीम। देखिए अजिंक्य रहाणे को सैंतालीस परसेंट यहाँ पे कितना कम इनका सिलेक्शन परसेंटेज है, क्रेडिट आठ पॉइंट पाँच है, तो कितना सिलेक्शन और इनका प्रदर्शन भी कुछ खास नहीं था, मगर ये ड्रीम टीम इनकी जगह क्यों बनी, ये दोस्तों सोचने वाली बात है। और जो लोग मेरी बात नहीं मानते उनको देखिए यहाँ पे रिले रोसो को देखिए तीस परसेंट सिलेक्शन रेट है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, आगे वाली टीम में भी दिखाऊँगा कि आखिरकार सिलेक्शन परसेंटेज किस प्रकार से क्या मायने रखता है क्या नहीं रखता Dream 11 की फ़र्स्ट रैंक लाने के लिए। चलिए अब दिखाता हूँ ये शिवम दुबे का कितना सिलेक्शन परसेंटेज है, ये भी आप लोग देख लीजिए, बासठ परसेंट सिलेक्शन रेट है और फिर भी ये ड्रीम टीम में शामिल हो गए।
तो दोस्तों इस प्रकार से आप लोगों को अपनी ड्रीम टीम के जो प्लेयर्स लेना है उनको ज़्यादा सिलेक्शन परसेंटेज रेट पर आप मत जाइए कि ज़्यादा लोग लेंगे तो हम हम लोग भी उसी टीम में फ़र्स्ट रैंक ला पाएँगे। कतई नहीं ला पाएँगे। आप लोग अगर अस्सी, पचासी, नब्बे, पंचानवे वाले खिलाड़ियों को लेते हैं तो आपकी टीम में जगह बनेगी नहीं। चलिए आगे दिखाते हैं रविंद्र जडेजा का सिलेक्शन परसेंटेज आपको दिखाते हैं। यहाँ पे रविंद्र जडेजा का इक्यानवे परसेंट है। दोस्तों सबसे हाई प्लेयर है जो कि ऑलराउंडर में इक्यानवे परसेंट, ये देखिए। मैं ये नहीं कहता कि आप बड़े सिलेक्शन परसेंटेज वाले को ना लीजिए, मगर जो कॉमन प्लेयर होते हैं, जो अच्छा प्रदर्शन करते हैं, उनको तो लेना ही पड़ेगा। मगर कुछ ऐसे बड़े प्लेयर होते हैं जो फ्लॉप होते हैं, हर रोज तो वो रंग बना के आपको देंगे नहीं, आज बना दिए, कल बना दिए, परसों वो दस नंबर दस रंग पे आउट हो जाएँगे, तीन रंग पे आउट हो जाएँगे, शायद हो सकता है पाँच रन भी ना बना पाए। तो कुछ खिलाड़ी जो होते हैं आपके तीन चार खिलाड़ी, उनका परसेंटेज मतलब जिनका कॉमन खिलाड़ी होते हैं, उनको तो आपको टीम में लेना ही लेना, उनके बिना आप चढ़ ही नहीं सकते। इतनी बड़ी चढ़ाई है एक रैंक की, दो करोड़ रुपए जीतना इतना आसान नहीं जितना आप लोग सोचते हैं, क्योंकि आपको सिर्फ और सिर्फ आप अपनी जेब से लगाते हैं उनचास रुपए और आपको दिखाई क्या देता है दो करोड़, उसके नीचे वाले डिजिट आपको दिखाई ही नहीं देते। आप लोग उनचास रुपए लगाते हैं और आसरा लगा लेते हैं कि हमको दो करोड़ मिलेंगे या एक करोड़ मिलेंगे, मगर आपके साथ जितना आपका वहाँ पे उम्मीद बड़ी होती है उतना ही बड़ा आपके साथ धोखा हो जाता है, क्योंकि आप भेड़ चाल चलते हैं। भेड़ चाल चलने वालों की यहाँ पे आज की दुनिया में कोई कदर नहीं है। तो दोस्तों आप लोग अपनी आदतें सुधारिए और भेड़ चाल चलना बंद कीजिए, रिस्क लेना शुरू कीजिए, तभी आप लोग और दिखाते हैं कि यहाँ पे देखिए अक्षर पटेल का कितना सिलेक्शन परसेंटेज है, पंचानवे परसेंट क्या अक्षर पटेल का हो सकता है, मगर यहाँ पे नहीं है, तिरासी परसेंट है। रविंद्र जडेजा का यहाँ पे देख सकते हैं कितना था, तो अक्षर पटेल रविंद्र जडेजा ऑलराउंडर की भूमिका निभाते तो इनका सिलेक्शन परसेंटेज सही है। यही प्लेयर जो है टेम प्लेयर होते हैं जो कि ये कॉमन प्लेयर होते हैं, इनको तो अपने टीम में शामिल करना ही है, मगर कुछ रिक्सी जिनका सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम होता है, क्रेडिट कम होता है, उन प्लेयरों को भी लेना पड़ता है। चलिए और दिखाते हैं यहाँ पे देखिए एस एल यादव, यहाँ पे कुलदीप यादव, इनका भी तो बिल्कुल कम होगा सिलेक्शन परसेंटेज। देखिए नौ परसेंट है, बंदे ने फ़र्स्ट रैंक की टीम में हाँ अपनी जगह बनाई है और nine point nine seven percent selection rate, credit देखे छः पॉइंट पाँच और अड़तालीस पॉइंट दे करके गए। तो आप लोग समझ सकते हैं दोस्तों, आप लोग के जो सपने चलते हैं नब्बे पंचानवे अस्सी पचासी, वो सपने भूल जाइए। देखिए यहाँ पे nine point nine percent selection, मतलब इसको कितना कम लोगों ने लिया, फिर भी इस बंदे ने फ़र्स्ट रैंक वाली टीम में अपनी जगह बना ली, कितनी बड़ी बात है। देखिए दोस्तों आइए दिखाते हैं अभी और भी जो खिलाड़ी हैं उनका भी दिखाते हैं कि दीपक चाहर ने कितना परसेंटेज दिया और कितने परसेंटेज है इनका। इनका देखिए दीपक चाहर का तेईस परसेंट लोग ले रहे थे सिर्फ, और यहाँ पे क्रेडिट इनके देख सकते हैं सेवन पॉइंट फाइव, पचपन पॉइंट्स दे करके गए। दोस्तों आप लोग समझ पा रहे हैं मैं क्यों ये सब चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ। ये है Dream11 के अंदर की गणित जो कोई नहीं समझाता, Dream11 के अंदर का काला सच कोई पूरे यूट्यूब में इस तरह से आपको कोई नहीं समझा रहा है। चलिए अभी और दिखा रहा हूँ कि जो फ़र्स्ट रैंक की टीम आ रही है उसके खिलाड़ियों का प्रदर्शन किस प्रकार। देखिए यहाँ पे के अहमद है, उनतीस पॉइंट दे करके गए। इनका सिलेक्शन रेट देखिए दोस्तों अस्सी पचासी नब्बे पंचानवे नहीं है, चौबीस परसेंटेज है, मगर उनतीस पॉइंट दे करके गए। और यहाँ पे इनको आप देख सकते हैं ड्रीम टीम में अपनी जगह इन्होंने भी बनाई। तो ड्रीम टीम वाले जो खिलाड़ी होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा रिस्की होते हैं, क्या पता वो लगातार तीन चार मैचों से नहीं चले हों। देखिए जो यहाँ पे मत, मथीसा पथिराना है, इनका सिलेक्शन परसेंटेज देखकर आप अपनी टीम में शामिल तक नहीं करेंगे, इनका जो वैल्यू बनता ही नहीं कि टीम में शामिल हो, क्योंकि आपकी नज़रें अस्सी पचासी वाले प्लेयर पे होती है ना, तो इस वजह से बाईस परसेंट है बंदे का, सात पॉइंट क्रेडिट अंक है, एक सौ सात पॉइंट दे के गया और वहाँ पे पूरा टोटल में दो सौ प्लस कुछ यहाँ पे क्रेडिट दे के गए हैं, दो सौ चौदह मतलब पॉइंट्स दे करके गए। इतना पॉइंट्स दो सौ चौदह फ़र्स्ट रैंक के लिए बहुत ही मायने रखता है। चलिए अभी और कुछ दिखाते हैं कि आखिरकार जो इनका किस प्रकार से प्रदर्शन था, किस प्रकार से इन लोगों ने खेला है और कि किस प्रकार से यहाँ पे सेकंड रैंक वाले ने क्या गलती करी है कि जो वो एक करोड़ विनिंग कर रहा है। फ़र्स्ट रैंक का तो आपने लाइसेंस देख लिया दोस्तों, चलिए सेकंड रैंक वाले की टीम दिखाते हैं कि उस बंदे ने सेकंड रैंक क्यों हासिल की, क्या गलती करी। तो आप लोग भी सीखिए। देखिए पी साल्ट उसमें भी था, पी साल्ट इसमें भी है। अजिंक्य रहाणे उस टीम में फर्स्ट टीम में भी था और सेकंड टीम में भी है। आर रासो भी हैं और अंबाती रायडू, देखिए दोस्तों यहाँ पे अंबाती रायडू की जगह पे शिवम दुबे था फर्स्ट टीम में, जिसने अंबाती रायडू ने ज़्यादा अंक दिए, अंबाती रायडू यहाँ पे चालीस पॉइंट दे करके गए हैं। सिर्फ एक प्लेयर की कमी होने की वजह से यहाँ पे सेकेंड मतलब एक करोड़ रुपए वो हार गए बंदे, एक करोड़ का घाटा, एक प्लेयर हटाने से एक करोड़ का घाटा। देखिए यहाँ पे रविंद्र जडेजा भी हैं, एम आर हैं, वाइस कप्तान बने हुए हैं इसमें, और अक्षर पटेल यहाँ पे देख सकते हैं नॉर्मल खिलाड़ी हैं, वाइस कप्तान एम आर को बनाया गया। और क्योंकि अक्षर पटेल ने एक सौ पचपन प्लस कुछ पॉइंट दिए, यहाँ पे इनके एक सौ अड़तालीस है। और एल यादव, कुलदीप यादव अड़तालीस पॉइंट दे के गए। दीपक चाहर हैं पचपन पॉइंट पे, कुलदीप यादव एक ही इकतीस पॉइंट है। उसके बाद एम पथिराना, सिर्फ इसमें तीन गलती बंदे ने की है। क्या क्या गलती की है कि उप कप्तान को बदल दिया है और अंबाती रायडू को अपने टीम में शामिल कर लिया। एक करोड़ रुपए का घाटा, कितने का? एक करोड़, आपकी जमीन पैर के नीचे की जमीन खिसक जाएगी, इतना बड़ा घाटा हो गया इस बंदे को। समझ लो सिर्फ सिर्फ पॉइंट मान लो दो एक गलती की वजह से, ऐसा नहीं कि टीम में सभी प्लेयर, सिर्फ एक प्लेयर हटाया गया और वाइस कप्तान को बदल दिया गया है, इस वजह से बंदे ने सेकेंड रैंक लाई। तो आप लोग समझिए, आप लोग अगर ग्यारह प्लेयर में कितनी बड़ी मिस्टेक करते हैं और किस प्रकार से खिलाड़ी बनाते हैं, अगर आप लोग थोड़ी सी भी गलती करते हैं तो आप लोग की रैंक कहाँ जाएगी पता ही नहीं चलेगा। चलिए और भी दिखाते हैं कि जो थर्ड रैंक लेकर आए उसने क्या क्या गलती करी। आप लोग गलतियों से दोस्तों सीखिए, जब तक आप गलतियों से सीखेंगे नहीं तब तक आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक वाले वो क्या मेहनत करते हैं, क्या ऐसा दिमाग लगाते हैं कि वो लोग फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक लेकर आ जाते हैं।
तो दोस्तों इस प्रकार से आपको हमने दिखाया। चलिए कल के जो मैच हुआ था उसके पिछला आरसीबी वर्सेस मुंबई, क्योंकि ये बैटिंग पिच थी तो आपको यहाँ पे बालर्स कप्तान उप कप्तान नहीं दिखेंगे, यहाँ पे सब दिखेंगे। तो आपको दिखाते हैं यहाँ पे फ़र्स्ट रैंक में किस प्रकार से, यहाँ पे देखिए जल्दी से दिखा देते हैं आपको कि फ़र्स्ट रैंक में किस प्रकार से यहाँ पे कप्तान और उप कप्तान बने थे, कि, किस खिलाड़ी का परसेंटेज सिलेक्शन था। और देखिएगा यहाँ पे अभी नहीं दिखा रहा है। तो दोस्तों हमने उसको आपको दिखाया और जो कल मैच हुआ था चेन्नई वर्सेस दिल्ली के बीच में, और दिल्ली ने जीत लिया लास्ट टाइम पे, क्योंकि वो चेन्नई ने जीता है और दिल्ली हार चुकी थी टीम। तो यहाँ पे दिखाते हैं, देखिए चलिए आप आगे दिखाते हैं, क्योंकि वो वाली जो तीसरे रैंक का वो टीम खुल नहीं रही थी। तो हम यहाँ पे चौथी पॉइंट से दिखा रहे हैं कि इसके 822 पॉइंट आए हुए हैं और इसको चौथी रैंक क्यों मिली, मतलब कि यहाँ पे जिनको पैसा भी बहुत ज़्यादा कम मिला है सिर्फ चौथी रैंक आने से। तो इन्होंने क्या क्या गलती करी वो दिखाते हैं। पी साल्ट उसमें विकेट कीपर थे, इसमें भी अजिंक्य रहाणे थे, अजिंक्य रहाणे थे। यहाँ पे देखिए ये आ गए हैं मनीष पांडे दूसरे खिलाड़ी की जगह, यहाँ पे एक खिलाड़ी दूसरे थे उसके जगह पे यहाँ पे आर रासो थे, यहाँ पे उसके जगह पर मनीष पांडे आ गए। शिवम दुबे उसमें फ़र्स्ट वाली टीम में थे, इसमें भी थे। रविंद्र जडेजा भी थे, रविंद्र जडेजा एम मार्श को उप कप्तान बना दिया और अक्षर पटेल को नहीं बनाया उप कप्तान। एल यादव भी थे, कुलदीप एल यादव यहाँ पे, और दीपक चाहर भी हैं, और इसके बाद कुलदीप यादव इसमें भी हैं, और एम पथिराना कप्तान है। थोड़ी थोड़ी मिस्टेक की वजह से लोग लाखों करोड़ों रुपए का नुकसान हो जाता है। दोस्तों आप लोग समझ गए होंगे कि आखिरकार यहाँ पे जो खिलाड़ी हैं उनका सिलेक्शन परसेंटेज, देखिए मनीष पांडे सिलेक्शन परसेंटेज आपको दिखाते हैं। देखिए फोर पॉइंट, देखिए कितने कम लोगों ने लिया था, four point three six percent लोगों ने लिया मनीष पांडे को, सात पॉइंट क्रेडिट है, छत्तीस पॉइंट देकर चले गए और चौथी रैंक वाली टीम में शामिल हो गए। दोस्तों तो आप लोग जो नब्बे पंचानवे परसेंट वाले खिलाड़ियों के पीछे भागते हैं तो आप अपनी आदत को सुधारिएगा और आप लोग भी रिस्क लेना सीखिए। जब तक रिस्क नहीं तब तक इश्क नहीं। आइए दिखाते हैं आपको, थोड़ा सा एनालिसिस देते हैं आज के मैच में कि आखिरकार जो आज मैच होने वाला है उनमें किस प्रकार से खिलाड़ी हैं। और मैं कल प्रूफ के साथ कहूंगा कि ये ड्रीम टीम के फ़र्स्ट रैंक वाली टीम में ये ये खिलाड़ी आपको नज़र नहीं आएंगे, ये मैं लिख के दे सकता हूँ। देखिए ये अट्ठासी परसेंट हैं। कुछ कॉमन खिलाड़ी होते हैं जो कि ड्रीम टीम की फ़र्स्ट रैंक वाली टीम में भी आ जाते हैं, मगर यहाँ पे जो और खिलाड़ी होते हैं वो सब खिलाड़ी आपको जो फ़र्स्ट रैंक मतलब जो ज़्यादा परसेंटेज सिलेक्शन होता है जिनका, वो खिलाड़ी यहाँ पे नहीं आएंगे। जैसे अट्ठासी परसेंट जोस बटलर का है, संजू सैमसन का नहीं यहाँ पे अस्सी परसेंट है, आर गुरबाज के तिरसठ परसेंट है। तो यहाँ पे जो जितने ज़्यादा परसेंटेज होंगे वो खिलाड़ी आपको ड्रीम टीम में नज़र ही नहीं आएंगे। और देख लेना यहाँ पे जोस बटलर, संजू सैमसन का अस्सी अट्ठासी, इन दोनों में से यहाँ पे कोई नज़र नहीं आएगा उस टीम पे। और दिखाता हूँ यहाँ पे इन राणा चौरासी परसेंट, ये भी यशस्वी जायसवाल भी ड्रीम टीम की फर्स्ट टीम में नहीं है, मगर इनको सब लोगों ने खरीदा है। बानवे परसेंट यशस्वी जायसवाल को खरीदा, मगर ये ड्रीम टीम में नहीं आएंगे।
एस राणा है, इसके बाद सिमरन हेटमायर है, देख सकते हैं। तो जैसे वेंकटेश अय्यर चौंतीस परसेंट, तो इस प्रकार के प्लेयर जैसे सिमरन हेटमायर हैं, वेंकटेश अय्यर है, जेसन रॉय हैं, रिंकू सिंह हैं और जो रूट हैं, तो जो बिल्कुल से मतलब प्रदर्शन जैसे डी जुरैल हैं, बिल्कुल इनका मतलब सिलेक्शन परसेंटेज बिल्कुल बेकार है। इस तरह के प्लेयर जो होते हैं वो आते हैं ड्रीम टीम में। आर अश्विन नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा। आंद्रे रसेल नब्बे परसेंट देख सकते हैं, ये हो सकता है आए या ना आए, मतलब क्योंकि ड्रीम टीम में ग्यारह खिलाड़ी आएंगे, कुछ कॉमन खिलाड़ी होंगे वही आएंगे, और जिनका हाई सिलेक्शन परसेंटेज क्रेडिट अंक ज़्यादा है वो कभी नहीं आएंगे। जैसे शार्दुल ठाकुर इक्कीस, ये आ सकते हैं इसमें ड्रीम टीम में। एस नारायण भी आ सकते हैं ड्रीम टीम में। जिनका सिलेक्शन परसेंटेज कम है उन्हीं की जगह बनती है ड्रीम टीम में। जिन लोगों का सिलेक्शन परसेंटेज कम होता है, ज़्यादा होता है, उनका सिलेक्शन परसेंटेज की वजह से उनको वहाँ पे ड्रीम टीम में नहीं रखा जाता, फ़र्स्ट रैंक आने से उनको रोका जाता है, क्योंकि उनको नब्बे पंचानवे परसेंट मतलब एक करोड़ में अस्सी नब्बे लाख लोग लेंगे और उनकी रैंक बहुत नीचे चली जाती है। तो देख सकते हैं यजवेंद्र चहल, ट्रेंट बोल्ट है, जैसे इनका परसेंटेज कम है, काफ़ी अच्छा है। एडम जंपा सिलेक्शन परसेंटेज कम है, इन, इन ये भी आ सकते हैं। तो जो बिल्कुल परसेंटेज कम खिलाड़ी वाले होते हैं उन्हीं का परसेंटेज यहाँ पे आपको ड्रीम टीम में देखने को मिलेंगे कल। तो दोस्तों आप लोगों को जो मैंने इतना ज्ञान बांटा वो ज्योतिष विद्या के आधार पर भी आपको बता दूं कि यहाँ पे बहुत से जो लोग हैं वो लोग बता रहे हैं कि किस प्रकार से आपको ड्रीम टीम में भगवान की पूजा करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, गरीब लोगों का कब भला होगा ड्रीम टीम में। तो हर एक गरीब को भला हो भगवान से मैं तो यही दुआ करता हूँ। बागेश्वर धाम भी अब इसकी अर्जी लगाने वाले हैं अगले मैच से, वो भी लगाएंगे किस प्रकार से यहाँ पे ड्रीम टीम में क्या किस कैसे लोग जीत रहे हैं, इसकी भी अर्जी आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगी, न्यूज़ चैनलों पे देखने को मिलेगी, क्योंकि उन्होंने घोषणा कर दी कि ड्रीम टीम के इलेवन में हम भी देखेंगे, अपनी किस्मत आजमाएंगे, क्योंकि वो सबकी पोल खोल देते हैं। तो वो भी इसमें भी देखते हैं उनकी अर्जी लगेगी नहीं लगेगी। और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको हमारे जो जो चीज़ें सिखाई हैं आपने आज बताए हैं आपको टिप्स एंड ट्रिक किस प्रकार से ड्रीम टीम के फ़र्स्ट रैंक वाली टीम में कैसे लोग आते हैं और आप लोग क्या गलती करते होंगे, आप लोगों को इस एनालिसिस से क्या सीखने को मिला कमेंट में ज़रूर बताइए। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते फिर आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपसे एक बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।